हेलो बच्चा लोग, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को, और ये है रासायनिक सूत्र कैसे बनाते हैं। तो जी हाँ, बहुत आसान होता है रासायनिक सूत्र, लेकिन रासायनिक सूत्र को बनाने के लिए तुम्हें ये जो यहाँ पर आयन का नाम और ये जो संकेत दिया हुआ है और ये जो संयोजकता दिया हुआ है, इसको याद करना पड़ता है। बिल्कुल बच्चा लोग, यदि आपने इसे नहीं याद किया तो आप भूल जाओ कि कोई भी रासायनिक सूत्र आप बना सकते हो। तो कोई भी रासायनिक सूत्र बनाने के लिए पहले आपको इस चार्ट को याद करना पड़ेगा। और ये जो चार्ट है बहुत छोटा सा चार्ट है, बच्चों के जैसा चार्ट है। आपको यदि आप बड़े क्लासेस में हो तो आपको बहुत सारे और भी आयन के नाम को याद करना होगा। तो जैसे यहाँ देख सकते हो हम लोग को याद कैसे करना है, तो हम लोग को याद करना है कि जो सोडियम होता है उसका संकेत Na होता है। और यदि हम लोग यहाँ पर प्लस की बात करें तो हम लोग को याद करना है एक, कि सोडियम का संयोजकता क्या होगा, एक। और यहाँ पर यह ध्यान दो कि ये जो सोडियम प्लस लिखा हुआ है, Na plus लिखा हुआ है, ये बेसिकली क्या है, सोडियम आयन है। इसे हम लोग सोडियम नहीं बोल के क्या बोलते हैं, सोडियम आयन। लेकिन तुम्हें इतना नहीं याद रखना है, तुम्हें बस याद रखना है सोडियम का, सोडियम कहीं भी लिखा है सोडियम तो तुम्हें याद करना है उसका होता है Na और संयोजकता होता है एक, ये याद करना है। अब इसके ऊपर प्लस है या माइनस ये याद करने का जरूरी नहीं है, ये कैसे मैं आगे बताऊंगा। दूसरा नाम जैसे तुम्हें क्या याद करना है, पोटेशियम के वन, ऐसे याद करना है। फिर सिल्वर ए जी वन, ऐसे याद करना है। फिर देखोगे यहाँ पर नाम है कॉपर वन, क्या नाम है, कॉपर वन, इस तरीके से रोमन में लिखते हैं तो इसको याद करना है सी यू एक। और यहाँ पर एक और नाम आएगा तुम्हारा कॉपर टू, इस तरीके से नाम आएगा तो इसको याद करना है सी यू दो, ऐसे याद कर लेना है। तो समझ में आया कैसे याद करना है बच्चों। यहाँ देखो फिर से अमोनियम, तो तुम्हें याद करना है एन एच फोर का एक, ऐसे याद करना है। हाइड्रोक्साइड, तो तुम्हें याद करना है ओ एच का एक। माइनस प्लस से कोई टेंशन नहीं है, वो तुम्हें ऐसे ही याद रहेगा उसको, या हम मैं बता रहा हूँ जैसे जैसे वैसे करना है तो तुम्हें उसको याद करने का जरूरी नहीं कि वो माइनस है वो प्लस है, ऐसा करने का जरूरी नहीं है। और भी देखो क्लोराइड है तो क्लोराइड का सी एल एक तुमको याद यहाँ पर रखना है। तो देखा तुमने, तुम्हें यदि रासायनिक सूत्र बनाना है, यदि एकदम सच में चाहते हो कि मुझे रासायनिक सूत्र बनाना है तो तुम्हें रटा हुआ होना चाहिए। जैसे मैं तुम्हें बोलूं यहाँ पर एक नाम सोडियम, तो तुम्हें याद होना चाहिए कि इसका होता है एन ए एक। ये तुमको याद होना चाहिए, इतना चीज तुम्हें याद होना चाहिए। यदि मैं बोलूँ कार्बोनेट, कार्बोनेट तो तुम्हें याद होना चाहिए सी ओ थ्री का दो, ऐसे याद होना चाहिए तुम्हें कि इसका संयोजकता क्या है, दो। यदि इस तरीके से तुम्हें याद है तो भाई कोई भी फॉर्मूला होगा तुम आसानी से बना सकते हो। अब इसको बनाने का थोड़ा सा नियम है, उस नियम को हम लोग यहाँ पर देख लेंगे। लेकिन नियम देखोगे तभी जब तुम्हें यहाँ पर ये सारे नाम के स-, नाम का ये जो फॉर्मूला बन रहा है ये, या फिर संकेत जो बन रहा है ये, मतलब आयन, ये पूरा याद होना चाहिए और संयोजकता याद होना चाहिए। तो चलो हम लोग नियम, नियम कुछ खास चीज़ नहीं है, बस सिंपल सिंपल है। जैसे मान लो कि मुझे नाम लिखना है सोडियम, सोडियम क्लोराइड, तो मैं कैसे सोडियम क्लोराइड को लिखूंगा? तो तुम्हें कुछ नहीं खास करना है। सोडियम क्लोराइड का मैं फॉर्मूला बता देता हूँ, NaCl होता है। सोडियम क्लोराइड का फॉर्मूला क्या होता है, NaCl। तो आखिर हम लोगों ने कैसे NaCl बनाया, उसी को हम लोगों को पढ़ना होता है। तो बच्चा लोग यहाँ सोडियम जो है, उस सोडियम को हम लोगों ने याद किया कि सोडियम का क्या होता है, Na और एक होता है। तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे Na और इसके नीचे लिख देंगे यहाँ पर एक। क्लोराइड का होता है Cl और इसका होता है एक, इस तरीके से। अब यहाँ देखो, इसको इसके पैर के नीचे और इसको इसके पैर के नीचे लिख देते हैं, तो ये हो जाएगा तुम्हारा इस तरीके से Na1 और Cl1, और वन वन को लिखने का नहीं जरूरी है, तो ये हो जाएगा NaCl, बन गया फॉर्मूला। अब देखो एक और मैं बता रहा हूँ। अब मान लो मेरा फॉर्मूला है सोडियम, सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला मुझे लिखना है कि सोडियम, ओहो इस तरीके से लिखा गया कार्बोनेट। तो सोडियम कार्बोनेट को कैसे लिखेंगे? तो जैसे ही सोडियम देखेंगे हम लोग तो फिर हम लोग लिख देंगे सोडियम के लिए Na, और Na का बताओ क्या होगा, वन, और कार्बोनेट का क्या होता है CO3, और इसका क्या होता है टू, तो इसको यहाँ पर लिख देंगे। और फिर इसको इसके पैर के नीचे और इसको इसके पैर के नीचे लिखेंगे, तो ये हो जाएगा Na2 और CO3, इसका पूरा कर देंगे वन। तो वन का कोई टेंशन नहीं है, वन लिखने का नहीं जरूरी है, तो ये हो जाएगा Na2CO3, यही हो गया सोडियम कार्बोनेट का फॉर्मूला। अब देखो, अब यहाँ पर यदि हम लोग बात करें एक और फॉर्मूले की, तो मान लो मैं लिखना चाहता हूँ कैल्शियम, ऑक्साइड। तो कैल्शियम ऑक्साइड के लिए हम लोगों को कैल्शियम का याद रखना होगा, लिख देना होगा सी ए, और ऑक्साइड के लिए लिखना होगा ओ। तो कैल्शियम का कितना होता है? दो, याद रखना है, और ऑक्साइड का भी कितना होता है? दो। तो बच्चा लोग जब यहाँ पर एक जैसा आ जाएगा, दो और दो आ जाएगा, तो ये कैंसिल हो जाएगा, इसको लिखने का जरूरी नहीं है, और ये बन जाएगा हमारा फॉर्मूला सी ए ओ। एक और मैं इस तरीके का बता देता हूँ, कैल्शियम कार्बोनेट, क्या है? Calcium carbonate. तो इसमें भी वैसे ही लिखेंगे, सी ए लिखेंगे, और कार्बोनेट का क्या हो जाएगा? सी ओ थ्री। सी ए का होता है दो और कार्बोनेट का भी होता है दो, तो दो और दो क्या हो जाएगा? कट जाएगा, और ये हो जाएगा सी ए सी ओ थ्री। तो इसके लिए जैसे मैंने बताया कि तुम्हें याद होना चाहिए कि कैल्शियम का होता है सी ए और संयोजकता होता है दो, कार्बोनेट होता है सी ओ थ्री और संयोजकता होता है दो। तो इस तरीके से तुम यहाँ पर इसके फॉर्मूले को बना सकते हो। अब थोड़ा सा और हम कुछ अलग प्रकार का फॉर्मूला को देखेंगे। तो अब हम लोग मान लो यहाँ पर लिखते हैं एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम, एल्युमिनियम कार्बोनेट, यदि मैं बता रहा हूँ कार्बोनेट, तो इसको कैसे करेंगे? तो एल्युमिनियम के लिए लिख देंगे यहाँ ए एल और इसका होता है थ्री, और कार्बोनेट का होता है सी ओ थ्री का यहाँ पर होता है टू। तो अब इसको कैसे लिखेंगे? वैसे ही लिखेंगे इसको इसके पैर के नीचे और इसके इसको पैर के नीचे, तो ये हो जाएगा ए एल टू और सी ओ थ्री का होल थ्री, ऐसे हो जाएगा, तो एल्युमिनियम कार्बोनेट हो जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से एक और फॉर्मूला हम लोग देख सकते हैं, एल्यूमिनियम सल्फेट। तो इसको भी वैसे ही बनाएंगे। तो एल्यूमिनियम के लिए क्या लिख देंगे बच्चा लोग? ए एल, और इसका होता है संयोजकता तीन। सल्फेट होता है एस ओ फोर और इसका संयोजकता होता है दो। तो इसको इसके पैर के नीचे और इसको इसके पैर के नीचे लिखेंगे तो ये हो जाएगा A L two S O four का होल थ्री। अब देखो यहाँ इस तरीके से बिल्कुल नहीं लिखना है कि A L two S O four और यहाँ थ्री जो इसके पैर के नीचे लिख रहे हैं उसको थ्री ऐसे लिखना नहीं है। इस तरीके से लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। जब भी ऐसा आएगा कि यहाँ पर भी अंक है, यहाँ पर भी अंक है, तो इसको इस प्रकार से हम लोग लिख देंगे। जैसे कि एक और देख लो यहाँ पर, जैसे हाइड्रोजन, यहाँ देखो सोडियम, सोडियम या सोडियम नहीं कैल्शियम लिख देता हूं मैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है तो कैल्शियम के लिए हम लोगों ने क्या पढ़ा है, सी ए, और इसका होता है दो। और क्या तुम बता सकते हो हाइड्रोक्साइड का? यदि तुम्हें नहीं पता तो तुम इसको नहीं बना सकते हो। OH का होता है वन, हाइड्रोक्साइड को हम लोग याद करते हैं OH, और इसका होता है वन, और इसको यहाँ पर और इसको यहाँ पर हम लोग लिखेंगे तो ये हो जाएगा सी ए ओ एच टू। तो ये सही है कि गलत है? बिल्कुल गलत है, क्योंकि ये जो दो हम लोग लगा रहे हैं ये O और H दोनों को मिला करके लगा रहे हैं, और यहाँ जो दो दिखा रहा है वह सिर्फ H के नीचे ही दो को दिखा रहा है, इसलिए ये गलत हो जाएगा। तो हम लोगों को इस तरीके से एक ब्रैकेट लगाना होगा और अब ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है ना। इसी प्रकार से यदि हम लोग लिखेंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो सोडियम के लिए लिख देंगे Na और हाइड्रोक्साइड के लिख देंगे OH, इसका भी एक होता है, इसका भी एक होता है, तो ये हो जाएगा NaOH। देखा तुमने? तो यहाँ पर बोलोगे कि सर शुरू में आपने बोला था कि प्लस और माइनस नहीं याद करना है, ये कैसे होगा? तो बिल्कुल देखो, जो शुरू वाला है वो होता है प्लस, बाद वाला माइनस, शुरू वाला प्लस, बाद वाला माइनस, ठीक है। तो ये शुरू वाला क्या हो जाएगा, थ्री प्लस ये हो गया, और ये क्या हो जाएगा, टू माइनस हो गया, और यही तीन है उसको यहाँ लिखते हैं और यही जो दो है इसको यहाँ लिख देते हैं। तो जो भी शुरू वाला है वो प्लस में होता है और बाद वाला क्या होता है, माइनस में होता है। इसलिए तुम्हें इसको याद करने का जरूरी बिल्कुल भी नहीं है, ना प्लस याद करना है और ना ही माइनस याद करना है। अब यहाँ से कुछ और क्वेश्चन को देख लेते हैं तो तुम्हें और क्लियर हो जाएगा। जैसे कि अब हम लोग याद बनाएंगे सोडियम सल्फेट, सोडियम सल्फेट। तो सोडियम सल्फेट कैसे बनाएंगे? तो सोडियम का Na, sulphate का SO4, इसका होता है एक और इसका क्या हो जाएगा दो, इसको इसके पैर के नीचे, इसको इसके पैर के नीचे, तो हो जाएगा Na2SO4। One लिखने का जरूरी है? कोई जरूरी नहीं है। इसी प्रकार से एक और हम लोग बना सकते हैं और वह है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन सल्फेट। तो हाइड्रोजन सल्फेट के लिए क्या हम लोग लिखेंगे? हाइड्रोजन के लिए H लिखेंगे वन और सल्फेट के लिए लिखेंगे SO4 to, तो ये हो जाएगा H2SO4, ये हो जाएगा हाइड्रोजन सल्फेट, ठीक है। अब चलो कुछ और हम लोग यहाँ पर लिखते हैं। तो कुछ और लिखने के लिए अब कुछ नया नियम हम लोगों को सीखना होगा। एक आध और नया नियम है, इसको सीख लो। जैसे कि लिखा होगा कॉपर, वन क्लोराइड। तो ये कुछ नया नियम नहीं है, बस यही है कि ये कॉपर वन का मतलब क्या होगा, तो कॉपर वन में होगा सी यू और वन लिखा ही हुआ है तो वन इसका होगा, इसको याद भी करने का जरूरी नहीं है। और क्लोराइड का होता है सी एल वन, तो इसको यहाँ लिख देंगे और यहाँ लिख देंगे तो ये हो जाएगा सी you C L, बल्कि ये हो जाता है कॉपर टू क्लोराइड बच्चा लोग, तो यहाँ लिख देंगे दो और क्लोराइड, तो इसको इसके पैर के नीचे लिख देंगे तो ये हो जाएगा C U C L two, copper two chloride. अब हम लोग लिखेंगे कॉपर ऑक्साइड, कॉपर टू ऑक्साइड, ठीक है। तो कॉपर टू ऑक्साइड के लिए फिर से लिखेंगे सी you to और ऑक्साइड के लिखेंगे ओ टू, तो यहाँ ओ टू और टू क्या होगा, कट जाएगा, तो ये हो जाएगा सी यू ओ। अब लिखेंगे कॉपर वन ऑक्साइड। यदि हम लोगों को समझना है कि कॉपर वन ऑक्साइड कैसा होगा तो हम लोग लिखेंगे कॉपर वन ऑक्साइड। तो सी you copper one का क्या हो गया, सी you one और ऑक्साइड का क्या हो गया, ओ टू। तो इसको ऐसे करेंगे और इसको ऐसे करेंगे तो ये हो जाएगा C U two O, copper one oxide. इसी तरीके से हम लोग देख सकते हैं आयरन टू क्लोराइड, इस तरीके से आयरन टू क्लोराइड होगा। तो आयरन का क्या होता है, एफ ई, और दो है तो दो, क्लोराइड का सी एल और ये हो जाता है वन, तो इसको ऐसे और इसको ऐसे, तो F E C L two, ये आयरन टू क्लोराइड हो जाएगा, ठीक है। अब देखो जैसे मान लो अब मुझे लिखना है सिल्वर ब्रोमाइड, ये एक तरीके का हो गया। अब मैं कुछ इस तरीके से सिंपल सिंपल बता दूं, जैसे मान लो सिल्वर ब्रोमाइड है तुम्हारा, तो सिल्वर का क्या होता है ए जी, ये मुझे कैसे पता है, मैंने याद किया है। शुरू वाला क्या होता है प्लस, और ब्रोमाइड क्या होता है बी आर, ये होता है माइनस, और सिर्फ एक होता है संयोजकता, तो इसको ऐसे कर देंगे तो क्या हो जाएगा ए जी बी आर, ठीक है। इस तरीके से एक और बना सकते हैं हम लोग, और वो क्या है तुम्हारा हाइड्रोजन क्लोराइड। तो यदि ये हाइड्रोजन क्लोराइड है तो H का क्या हो जाएगा वन, और क्लोराइड का क्या हो जाएगा Cl का वन, तो ये हो जाएगा एच सी एल, ठीक है। अब यहाँ देखना, जैसे मैंने एक बताया था तुम्हें, यहाँ देखना अमोनियम, एक अब लास्ट में बता दे रहे हैं एक नए टाइप का, जैसे मान लो अब लिखा है अमोनियम सल्फेट, तो अमोनियम सल्फेट, तो अमोनियम का क्या होता है एन एच फोर और इसका होता है वन, और सल्फेट क्या होता है एस ओ फोर, इसका क्या होता है टू। तो इसको इसके पैर के नीचे, इसको इसके पैर के नीचे देख देंगे तो एन एच फोर का होल टू और SO4, ये हो जाएगा अमोनियम सल्फेट, है ना। इस तरीके से फॉर्मूला को हम लोग क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो जितने भी फॉर्मूले आएंगे उसको तुम क्या करोगे, यहाँ से याद करोगे और इसको याद कर कर के हम लोग क्या करेंगे, उसको फिर बना लेंगे। तो यदि ऐसा करते हो तो तुम्हें बहुत आसानी से सारे फॉर्मूले याद हो जाएंगे, ठीक है। तो इनको सबको तुमको याद कर लेना है और याद करके इसको क्या करना है, उपयोग में लाना है। धन्यवाद।